हेलो बच्चों, आज हम लोग सामान्य ज्ञान में कुछ क्वेश्चन आंसर्स पढ़ेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि सामान्य ज्ञान क्या होता है। सामान्य ज्ञान एक सटीक जानकारी है जो किसी भी वास्तविक घटना पर आधारित होती है। सामान्य ज्ञान हमें अपडेट करता है और जागरूक करता है। हमारे माता-पिता, टीचर्स, रिलेटिव्स सभी हमें सामान्य ज्ञान पर विभिन्न प्रकार के ज्ञान प्राप्त करने के लिए कहते हैं। विभिन्न प्रकार की सामान्य ज्ञान की जानकारी हमें एक अधिक इंटेलेक्चुअल यानी बौद्धिक व्यक्ति बनाती है जो सांसारिक मामलों से अपडेट रहता है। इसके अलावा सामान्य ज्ञान किसी भी प्रकार के एंट्रेंस एग्जाम यानी प्रवेश परीक्षा के लिए भी एक बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि General Knowledge question answers प्रवेश परीक्षा पाठ्यक्रम के बड़े हिस्से को कवर करते हैं। तो चलिए अपने सामान्य ज्ञान को बढ़ाते हैं। सबसे पहला प्रश्न, आगरा शहर कौन सी नदी के तट पर स्थित है? इसका उत्तर होगा यमुना नदी। नेक्स्ट, कोल्ट किसे कहा जाता है? इसका उत्तर होगा घोड़े के बच्चे को कोल्ट कहा जाता है। अगला प्रश्न, मानव शरीर में कौन सा अंग हमारे रक्त को शुद्ध करता है? तो इसका उत्तर होगा किडनी। बच्चों, क्या आप जानते हैं भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? भारत का राष्ट्रगान रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा है। पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह का क्या नाम है? शुक्र ग्रह हमारी पृथ्वी के सबसे नजदीक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्वाइटर रोग का मुख्य कारण क्या है? आयोडीन की कमी से ग्वाइटर रोग हो जाता है। बच्चों, क्या आप लोग जानते हैं एलबीडब्ल्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? एलबीडब्ल्यू क्रिकेट में इस्तेमाल होता है, जिसका मीनिंग होता है लेग बिफोर विकेट। बिल्ली के बच्चे को क्या कहा जाता है? बिल्ली के बच्चे को किटन कहा जाता है। अच्छा बच्चों, बताइए सबसे प्रसिद्ध खिलाड़ी साइना नेहवाल किस खेल से जुड़ी हैं? साइना नेहवाल बैडमिंटन खेल से जुड़ी हैं। भारत के चार महानगर कौन से हैं? भारत के चार महानगर मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म स्थान कहाँ है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म कटक, उड़ीसा राज्य में हुआ था। अच्छा बच्चों, ये बताइए पहली महिला भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थी? कल्पना चावला पहली महिला भारतीय अंतरिक्ष यात्री थी।
नींबू में पाए जाने वाले एसिड का क्या नाम है? नींबू में साइट्रिक एसिड पाया जाता है। भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। लास्ट क्वेश्चन, पिंक सिटी के रूप में किस शहर को जाना जाता है? जयपुर को पिंक सिटी के रूप में जाना जाता है। सभी बच्चे सामान्य ज्ञान के इन प्रश्नोत्तरों की प्रैक्टिस करेंगे। Thank you.